रंजी मैचों में सुरक्षा को लेकर बड़ा सवाल इशांत गंभीर और पंत की मौझूदगी में मैदान में घुस गई एक कार. नई दिल्ली, दिल्ली के पालम मैदान में चल रहे दिल्ली और उत्तरपा. प्रदेश के बीच चल रहे रंजी मैच के दोरान उस समय हरकंप पहुच गई. उस समय वहाँ पर अंतराष्ट्री क्रिकेटर इशांत शर्मा, गौतम गंभीर और रिशब पंच जैसे खिलाडी मौझूद थे. इस सब बात का किसी को भी अंदाजा नहीं था कि कोई कार बीच मैदान में घुस जाएगी. सवाल इस बात के भी उठ रहे हैं गाडी दोड़ा बैठा. आपको बता दे कि इस समय रंजी मुकाबले चल रहे हैं. युवा बल्लेबाज अक्षदीप नाथने नाबाद शतक जमा कर उत्तर प्रदेश को शुरुआती जटकों से उबारते हुए दिल्ली के खिलाफ अच्छी स्थिती में भी पहुचा दिय अक्षदीप अभी 110 रं बनाकर खेल रहे हैं. उन्होंने तब जिम्मा संभाला जबकी उत्तर प्रदेश ने इशांत शर्मा 38 रं देकर तीन विकेट की शांदार गैनबाजी से कप्तान सुरेश रहना, सुलह, सहित चोटी के 4 विकेट 21 रं पर गवा दिये थे. प्रदेश ने रिंकु सिंग 64 के साथ पांचवे विकेट के लिए 108 रं की साजहदारी की जिससे उत्तर प्रदेश ने तीसरे दिन का खेल समाप्त होने तक अपनी दूसरी पारी में 7 विकेट पर 224 रं बनाए.